Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो एक बार फिर से आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के इस वीडियो में हम हमारी 10 क्वेश्चन सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज के इस टॉपिक में Indian Polity के जितने भी Important Articles पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, उन सभी आर्टिकल्स को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, आज के इस वीडियो में नॉर्मली हम तीन भाग के आर्टिकल्स को डिस्कस करेंगे। कौन-कौन से हैं? भाग 1, भाग 2 और भाग 3। मतलब भारतीय संविधान का संघ राज्य क्षेत्र भाग 1, भारतीय संविधान में नागरिकता भाग 2 और भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार जो कि भाग 3 के अंतर्गत मेंशन किए गए हैं। तो इन तीन भाग के जितने भी Important Articles हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उन्हीं को हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। उनसे रिलेटेड सभी क्वेश्चन को हम समझेंगे। एक एक क्वेश्चन के रिलेवेंट डिटेल को भी याद रखिएगा क्योंकि वहीं से एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं बिना देर किए। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के शुरुआत के तीन पार्ट में से पूछे जा सकते हैं, स्पेशली आर्टिकल से पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में परिवर्तन के बिना संविधान संशोधन किया जा सकता है? मतलब ये कहा गया है कि देखिए, नॉर्मली जो अमेंडमेंट किए जाते हैं पूरे संविधान में कहीं भी, वो एक आर्टिकल के तहत किए जाते हैं। आर्टिकल 368 आपने सुना होगा इसके बारे में। संविधान के भाग 20 में आर्टिकल 368, ये भी एक काफी Important Article है, तो एक आप ये भी याद रख लीजिए। इसमें संविधान संशोधन की प्रक्रिया दी गई और पूरे संविधान में अगर कुछ भी चेंजेस करना है तो नॉर्मली इस आर्टिकल के तहत इंडियन पार्लियामेंट संविधान संशोधन लाकर कर सकती है। यह नॉर्मली आप प्रोसीजर को जानते हैं। लेकिन यहां पर पूछा गया है कि ऐसे कौन से आर्टिकल है जिनमें जो डिटेल है या जो एलिमेंट दिए गए हैं अगर उनमें बदलाव करना है तो बिना संविधान संशोधन के हो सकता है। तो ऐसे आर्टिकल है फ्रेंड्स आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3। ये दो आर्टिकल ऐसे हैं जिनमें अगर कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव करना है, इन दो आर्टिकल के अंतर्गत दी गई चीजों में अगर बदलाव करना है तो भारतीय संविधान का आर्टिकल 4 ये प्रावधान करता है कि आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3 में अगर किसी भी तरह का चेंजेस किया जाता है तो उसके लिए संविधान संशोधन की कोई जरूरत नहीं। और यह प्रावधान कौन सा आर्टिकल करता है? आर्टिकल 4। अब क्वेश्चन आता है कि सर आर्टिकल 2 और 3 में ऐसा है क्या? तो देखिए, संविधान का जो आर्टिकल 2 और 3 है वो पहले तो किस पार्ट में है हम ये समझते हैं। तो ये है part 1, union and its territory, मतलब भारत के संघ राज्य क्षेत्रों की बात करता है। आर्टिकल 1 से लेकर 4 तक पार्ट ए में इंक्लूड किए जाते हैं।
अब संघ और राज्य क्षेत्र की बात करता है तो दोनों आर्टिकल कहीं ना कहीं आपको इसी से रिलेटेड देखने को मिलेंगे। देखिए आर्टिकल 2 में कहा गया है भारतीय संघ में नए राज्यों का प्रवेश और नए राज्यों की स्थापना आर्टिकल 2 के तहत की जा सकती है ना। भारत के बाहर का कोई क्षेत्र है, कोई टेरिटरी है, तो उसको अगर भारत संघ में शामिल किया जाता है, नए राज्यों का प्रवेश कराया जाता है, नए राज्यों की स्थापना की जाती है, तो आर्टिकल 2 के तहत की जाती है। आर्टिकल 3 क्या कहता है? तो संविधान के आर्टिकल 3 के तहत इंडियन पार्लियामेंट को यह पावर दी गई है कि वो भारत के राज्यों से एक राज्य को दो राज्यों में डिवाइड कर सकते हैं, दो को जोड़कर एक राज्य बना सकते हैं, राज्यों के नाम में परिवर्तन कर सकते हैं, उनकी सीमाओं में परिवर्तन कर सकते हैं। कौन? इंडियन पार्लियामेंट। किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 3। तो अब आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3 यहां पर क्लियर हो जाते हैं। अब अगर ऐसा कोई भी चेंज इंडियन पार्लियामेंट करती है तो आर्टिकल 4 में यह कहा गया है कि इन दोनों आर्टिकल के जो भी चेंजेस है, अगर उसको पार्लियामेंट को करना है तो उसके लिए संविधान संशोधन की जरूरत नहीं, नॉर्मल बिल लाकर वो किया जा सकता है। लाइक अगर तेलंगाना को कभी आंध्र प्रदेश से अलग किया गया था 2014 में, तो उसके लिए कोई संविधान संशोधन थोड़ी लाया गया था, नॉर्मल बिल के द्वारा ही किया जा सकता है। ये आर्टिकल 4 में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ये प्रावधान हमको देखने को मिलता है। तो आंसर आपको यहां पर इजीली मिल जाता है, आंसर ए हो जाएगा। ऐसे दो आर्टिकल जो कि बिना संविधान संशोधन में चेंज के भी किए जा सकते हैं, ऐसे दो आर्टिकल जिनमें चेंज किया जा सकता है बिना संविधान संशोधन के द्वारा भी, तो वो आर्टिकल 2 और 3 है। ओके, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, काफी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में हमने काफी क्वेश्चन यहां से देखे। चलिए आगे आते हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान का अनुच्‍छेद 24 और 23 किस प्रकार की स्वतंत्रता की बात करता है? 23 और 24 या 24 23 बोल लो, एक ही बात है। तो 23 और 24 जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के दो आर्टिकल है, ये हैं भारत के मौलिक अधिकारों के अंतर्गत, भारत के संविधान में जो मौलिक अधिकार है उनके अंतर्गत मेंशन किए गए। और ये बात करते हैं शोषण के विरुद्ध अधिकार की। ओके, शोषण के विरुद्ध अधिकार की बात करते हैं, दो आर्टिकल इसमें इंक्लूड किए जाते हैं, तो आंसर ए यहां पर हमारा सही हो जाएगा। थोड़ी सी डिटेल जान लेते हैं कि एक्चुअल में ये दोनों आर्टिकल हैं क्या। तो देखिए फ्रेंड्स, आर्टिकल 23, 24 जैसा कि हमने बात की है, शोषण के विरुद्ध अधिकारों की बात करते हैं। दो आर्टिकल इंक्लूड है, तो सबसे पहला है आर्टिकल 23। संविधान का आर्टिकल 23 ये प्रावधान करता है कि मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध किया जाएगा। ये उनका मौलिक अधिकार है, हर व्यक्ति का या हर नागरिक का मौलिक अधिकार। बलात् श्रम मतलब बंधुआ मजदूरी आप समझ लो, पहले के टाइम पीरियड में काफी चलती थी, तो भारतीय संविधान में इसके लिए प्रावधान करके उसको बाउंडेड किया गया है, उसको तो पूरी तरह से समाप्त किया गया है। आप इसको ऐसे समझिए, मतलब अब व्यक्ति से बंधुआ मजदूरी नहीं कराई जाएगी, ये उसका मौलिक अधिकार है। और इसके अलावा मानव अंगों को या मानवों को बेचा खरीदा नहीं जाएगा, मानव के दुर्व्यापार पर भी प्रतिबंध लगाया गया है, यह हर व्यक्ति का मौलिक अधिकार है आर्टिकल 23 के तहत। सेकंड आता है आर्टिकल 24, जो कि स्पेशली 14 वर्ष से नीचे के बच्चों के लिए प्रावधान करता है, बालकों के नियोजन पर प्रतिषेध है कारखानों आदि में, है ना। मतलब बच्चों के शोषण को पूरी तरह से खत्म किया गया है और बच्चों का शोषण नहीं किया जाएगा, ये उनका मौलिक अधिकार है। कोई बच्चा 14 वर्ष से अगर कम का है तो वह कहीं भी कार्य नहीं कर सकता। ये इसके लिए प्रॉपर एक अधिनियम भी लाया गया है, बाल श्रम अधिनियम 1986, इसी के अंतर्गत लाया गया है, इसी मौलिक अधिकार को सिद्ध करने के लिए लाया गया है। क्यों? क्योंकि 14 साल के जो बच्चे हैं ना, आर्टिकल 21 ए में उनको प्राथमिक शिक्षा का अधिकार दिया गया है, उनका मौलिक अधिकार बनाकर, तो उनको कारखानों आदि कहीं भी काम करने पर प्रतिबंध लगाया गया है आर्टिकल 24। तो कहीं ना कहीं दोनों देखो आप शोषण के विरुद्ध अधिकारों की ही बात करते हैं दोनों आर्टिकल। किसी भी मानव के अंग या मानव को खरीदा बेचा नहीं जाएगा और बंधुआ मजदूरी पूरी तरह से बाउंडेड की जाएगी, है ना। कोई भी बंधुआ मजदूरी में अगर लिप्त पाया जाता है कोई भी संस्था, तो उसके लिए प्रॉपर क्राइम की श्रेणी में उसको रखा जाएगा। मतलब किसी भी व्यक्ति को बंधुआ मजदूरी अलाउ नहीं की जाएगी, यह हर व्यक्ति का मौलिक अधिकार है, ध्यान रखिएगा। तो 23 और 24 शोषण के विरुद्ध अधिकार में इंक्लूड किए जाते हैं। I hope समझ में आया होगा, मौलिक अधिकारों का पार्ट है, है ना। 6 मौलिक अधिकारों में से भारतीय संविधान में ये एक मौलिक अधिकार है। I hope समझ में आया होगा, इजी था। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट आप सभी को देता हूं। देखिए, Crazy GkTrick के Root Application पर आप सभी के लिए SSC, सीजीएल और सीएचएसएल के लिए एक टारगेट बेच शुरू हो चुकी है फ्रेंड्स, लाइव बैचेस है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं, तो आप Root Application पर जाकर SSC की बैच में एनरोल हो सकते हैं। साथ ही साथ कूपन कोड भी यूज कर सकते हैं PSSCJ के नाम से, जहां पर आपको 500 रुपीज का डिस्काउंट भी अवेलेबल हो जाएगा। और अगर आप इंडिविजुअली मुझसे पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं, अगर आप पॉलिटी में इंटरेस्टेड हैं, तो Root Application पर मेरी भी इंडिविजुअली क्लासेस हैं लाइव, आप ज्वाइन कर सकते हैं, इजीली आपको वहां पर एक्सेस मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे तीन पार्ट जो शुरुआत के हैं संविधान में, वहां से किस आर्टिकल से पूछा जा सकता है। तो देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत विदेशी नागरिकता ग्रहण करने वाले व्यक्ति की नागरिकता स्वतः समाप्त हो जाती है अपने आप। तो देखिए, एक इंपॉर्टेंट आपको यहां पर फैक्टर भी पता चला है कि अगर कोई भारतीय नागरिक विदेशी नागरिकता ग्रहण कर लेता है तो उसकी इंडियन नागरिकता जो है, इंडियन सिटीजनशिप जो है, वो खुद ब खुद खत्म हो जाएगी। और यह प्रावधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 9 में देखने को मिलता है। भारतीय संविधान का part 2 आर्टिकल 5 से लेकर 11 तक सिटीजनशिप की बात करता है और यहां पर सिटीजनशिप में आर्टिकल 9 ये प्रावधान करता है कि अगर कोई भी भारतीय नागरिक किसी अन्य देश की नागरिकता को अगर ग्रहण कर लेता है तो उसकी भारतीय नागरिकता स्वतः ही अपने आप ही समाप्त हो जाएगी, छोड़ने की जरूरत नहीं, अपने आप खत्म, क्योंकि भारत में एकल नागरिकता है, सिंगल सिटीजनशिप का प्रावधान देखने को मिलता है, जो कि हमने ब्रिटेन के कॉन्स्टिट्यूशन से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में अडॉप्ट किया है। बाकी के तीन आर्टिकल क्या है, ये भी क्वेश्चन आता है, क्योंकि कहीं ना कहीं तो आर्टिकल तो यहां पर नागरिकता से रिलेट कर रहे हैं। तो देखिए आर्टिकल 5 जो है नागरिकता का पहला आर्टिकल है, ये ये कहता है क्योंकि जब संविधान लागू किया गया था तब नागरिकता के कोई प्रावधान नहीं थे, तो संविधान लागू होने के समय भारत में नागरिकता किस आधार पर दी गई, कैसे नागरिकता दी गई, ये हमें प्रावधान आर्टिकल 5 में देखने को मिलता है, संविधान लागू होने के समय में भारतीय नागरिकता। सेकेंड, आर्टिकल 6 की अगर हम बात करें तो जब विभाजन के समय वो लोग जो कि पाकिस्तान से भारत आ गए थे उनके लिए नागरिकता के कैसे प्रावधान हैं, ये हमें आर्टिकल 6 में देखने को मिलता है। आर्टिकल 12 नागरिकता का नहीं है, ये मौलिक अधिकारों के अं-, अंडर में आता है part 3 में। part 3 का ये पहला आर्टिकल, और part 3 का ये जो पहला आर्टिकल है ना 12, ये कहीं ना कहीं स्टेट को डिफाइन करता है, स्टेट की डेफिनेशन की बात करता है, राज्य को परिभाषित करता है। हर वो बॉडी जो कि लॉ मेकिंग बॉडी है वो स्टेट की डेफिनेशन में आती है इस आर्टिकल के तहत, और उन सभी की जिम्मेदारी है कि वो मौलिक अधिकारों को लागू करे, है ना। तो ये डी में देखने को मिलता है। हमारा क्वेश्चन था विदेशी नागरिकता ग्रहण करने वाले व्यक्तियों की नागरिकता स्वतः समाप्त हो जाती किस आर्टिकल के तहत, तो नागरिकता का आर्टिकल है आर्टिकल 9। इजी था, सारे आर्टिकल याद रखिएगा, क्योंकि देखिए रिलीवेंट आर्टिकल जो मैंने आपको बताया, कभी ऐसा भी हो सकता है कि वहां से हमें क्वेश्चन देखने को मिल जाए एग्जाम में, है ना। इसलिए मैं आपको एक क्वेश्चन से लगभग आपके 3-4 क्वेश्चन सेटल कर देता हूं, ताकि कभी भी कोई भी आपको डाउट ना हो, और अगर क्वेश्चन घुमा फिरा कर पूछे तो भी आपको रिलीवेंट चीजें भी पता हो। तो ध्यान से सुनिया करिए, अ, सुना करिए, तो आपके कोई भी डाउट नहीं रहेंगे और इजीली आपके क्वेश्चन सही जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुच्छेद 15 मौलिक अधिकारों के तहत किस आधार पर भेदभाव न किए जाने की बात, एक सेकंड रुकिएगा, किस आधार पर भेदभाव न किए जाने की बात नहीं कही गई है। ये थोड़ा सा क्वेश्चन पेचीदा है, अगर आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे ना तो आपको समझ में आएगा, थोड़ा सा कंजेस्टेड दिमाग पर आपके जोर डलवा सकता है ये क्वेश्चन। देखो क्या पूछा है पता है उसने कि आर्टिकल 15, पहले तो हमको आर्टिकल 15 पता होना चाहिए। तो देखिए संविधान का आर्टिकल 15 जो है ना वो मौलिक अधिकारों के अंतर्गत आता है, समानता के अधिकार में। अब वो पूछ रहा है कि ये जो मौलिक अधिकार है ना आर्टिकल 15 में, किस आधार पर भेदभाव न किए जाने की बात नहीं कही गई है। तो देखिए 5 आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा भारत में किसी से भी, यह बात आर्टिकल 15 करता है। कौन कौन सा है? धर्म, जाति, लिंग, मूल वंश और जन्म स्थान। ठीक है, इन पांच आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा आर्टिकल 15 के तहत। अब भेदभाव न किए जाने की बात किस आधार पर नहीं कही गई है? तो देखिए, धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा कहा गया है, मूल वंश के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा कहा गया है, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा यह भी कहा गया है, लेकिन रहन सहन के आधार पर भेदभाव नहीं, नहीं किया जाएगा ऐसी कोई बात हमको आर्टिकल 15 में देखने को नहीं मिलती। तो किस आधार की बात नहीं कही गई है? तो आंसर सी, रहन सहन की कोई भी बात नहीं की गई है आर्टिकल 15 में। संविधान का आर्टिकल 15 जो समानता के अधिकार के अंतर्गत शामिल किया जाता है, इसके तहत भारतीय भौगोलिक क्षेत्र में किसी से भी पांच आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता: धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान और मूल वंश। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। भारतीय संविधान में उपाधियों का अंत किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? है ना, टाइटल्स का अंत या उपाधियों का अंत किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो यह किया गया है फ्रेंड्स आर्टिकल 18 में। समानता के अधिकार का सबसे लास्ट आर्टिकल है ये आर्टिकल 18। इसमें उपाधियों का अंत किया गया है भारतीय संविधान। मतलब भारतीय भौगोलिक क्षेत्र में कोई भी व्यक्ति अपने नाम के आगे ऐसा कोई भी उपाधि नहीं लगाएगा जिससे वो आम नागरिकों से अलग प्रतीत हो। ना ही अंग्रेजों के समय में दी जाने वाली कोई उपाधि का यूज कर सकता है, जैसे राजा, महाराजा, रॉबिन हुड, राय बहादुर, ऐसी कोई भी उपाधि नहीं लगा सकता। दो क्षेत्रों में दी जा सकती है उपाधि, ध्यान रखिएगा, एक सेना के क्षेत्र में दी जा सकती है और एक शिक्षा के क्षेत्र में दी जा सकती है। ठीक है, एक सॉरी, सेना और शिक्षा, इन दो क्षेत्रों में दी जा सकती है उपाधि आर्टिकल 18 के तहत, ध्यान रखिएगा। Bharat Ratna, Padma Bhushan, Padma Vibhushan, Padmashri according to Supreme Court ये पुरस्कार है ना कि उपाधियां, पुरस्कार और सम्मान है ना कि उपाधियां है, तो वो अपने नाम के आगे व्यक्ति लगा सकता है। ओके, भारत सरकार के वो सम्मान माने गए सुप्रीम कोर्ट के अनुसार। तो उपाधियों का अंत भारतीय संविधान के आर्टिकल 18 में देखने को मिलता है। शिक्षा और सेना के क्षेत्र में दी जा सकती है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संवैधानिक उपचारों का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? किसका अधिकार है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो भारतीय संविधान में छठा मौलिक अधिकार संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, जो कि आर्टिकल 32 में दिया गया है। आर्टिकल 32 के तहत अगर व्यक्तियों के मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है तो इस आर्टिकल के तहत कोई भी नागरिक डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट जा सकता है और सुप्रीम कोर्ट मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए पांच प्रकार की रिट जारी कर सकती है। पहले भी हमने काफी बार बात की थी, बंदी प्रत्यक्षीकरण अधिकार, प्रच्छा, उत्प्रेषण, प्रतिषेध, है ना। तो पांच रिट जारी कर सकती है आर्टिकल 32 के तहत कौन? Supreme court. किसके उल्लंघन पर? मौलिक अधिकारों के उल्लंघन। इसे कहा जाता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो आंसर ए यहां पर करेक्ट हो जाए। अन्य आर्टिकल भी देखें तो आर्टिकल 22 में कुछ दशाओं में गिरफ्तारी से संरक्षण दिया गया है लोगों को, है ना। आर्टिकल 14 विधि के समक्ष समता की बात करता है, कानून के सामने हर व्यक्ति समान है। और आर्टिकल 17 अस्पृश्यता का अंत करता है, छुआछूत का जो आधार पर भेदभाव चलता था पहले उसका पूरी तरह से अंत करता है। तो आर्टिकल 32 संवैधानिक उपचारों के अधिकार की बात करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद, प्रेस की स्वतंत्रता किस अनुच्‍छेद में शामिल है या किस आर्टिकल में शामिल है? तो देखिए प्रेस की स्वतंत्रता यहां पर हिडन है, किस आर्टिकल में? तो ये है आर्टिकल 19 में। तीन स्वतंत्रता स्पेशली आर्टिकल 19 में हमें अलग से देखने को मिलती है। सबसे पहले हमने बात की है प्रेस की स्वतंत्रता, क्योंकि ये कहीं ना कहीं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की बात करती है, प्रेस का अभिव्यक्ति का माध्यम है। झंडा फहराने की स्वतंत्रता ये भी आर्टिकल 19 में शामिल की जाती है। और आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन ये भी आर्टिकल 19 के तहत दिए गए अधिकार है या मौलिक अधिकार है ना। प्रेस की स्वतंत्रता, झंडा फहराने की स्वतंत्रता और आरटीआई किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 19 अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में दिए गए। इसके अलावा अन्य आर्टिकल की बात करें, आर्टिकल 20 अपराधों के लिए दोष सिद्धि के अधिकार की बात करता है, है ना। आर्टिकल 24 अभी हमने बात की थी बच्चों के लिए शोषण के विरुद्ध अधिकार, बिल्कुल सही। आर्टिकल 29 संस्कृति और शिक्षा के अधिकार की बात करता है। तो आर्टिकल 19 is a correct answer, यहां पर प्रेस की स्वतंत्रता आर्टिकल 19 में उल्लेखित है। चलिए आगे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्‍छेद 16 में कौन सा उपबंध देखने को मिल सकता है? यह भी क्वेश्चन थोड़ा सा हिडन ही पूछा गया है हमसे, जो कि आर्टिकल्स के अंदर कहीं ना कहीं मेंशन है। तो संविधान के आर्टिकल 16 में कौन सा उपबंध देखने को मिल सकता है, यह क्वेश्चन पूछा गया। तो देखिए अस्पृश्यता का अंत, ये तो अभी हम पढ़ के आ रहे हैं आर्टिकल 17 में। झंडा फहराने की स्वतंत्रता लास्ट क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया है, आर्टिकल 19 में आता है ये। विधि का समान संरक्षण है ना, विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण, ये आर्टिकल 14 में उल्लेखित है। आर्टिकल 16 की बात करें तो आर्टिकल 16 लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता की बात करता है सरकारी नौकरियों में। इसी के तहत एक आर्टिकल जोड़ा गया है संविधान में, आर्टिकल 16 का सब क्लॉज 6। इसके तहत ईडब्ल्यूएस मतलब इकोनॉमिकली, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है उनको सरकारी नौकरियों में आरक्षण की बात की गई है। देखिए सरकारी नौकरी तो आई ही है ना आर्टिकल 16 का, लोक नियोजन क्या है? सरकारी नौकरियों में अवसर की समानता। उसी के तहत ईडब्ल्यूएस को 10% आरक्षण दिया गया था संविधान संशोधन के द्वारा, अगर आपको याद हो तो, है ना। तो 16.6 से जोड़ा गया था। तो ये आर्टिकल 16 में हमको देखने को मिलता है। वैसे दो आर्टिकल को आपको यहां पर समझना चाहिए। आर्टिकल 15 है ना, अभी हमने बात की थी धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान और मूल वंश के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। और फिर आता है देखिए आर्टिकल 16, ये किसकी बात करता है? लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में अवसर की समानता की बात करता है। अब आर्टिकल 15 में सब आर्टिकल जोड़ा गया है ईडब्ल्यूएस से रिलेटेड, आर्टिकल 15(6, ठीक है। शैक्षणिक संस्थाओं में ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन जो है उन्हें आरक्षण दिया गया 10% का। और सेम यहां पर आर्टिकल 16(6 जोड़ा गया है और सरकारी नौकरियों में भी 10% आरक्षण दिया गया है ईडब्ल्यूएस को। तो ये दोनों आर्टिकल कहीं ना कहीं ईडब्ल्यूएस की बात करते हैं। ऐसा, ऐसा नहीं कि दूसरों को नहीं दिया गया, काफी दूसरों को भी दिया गया। ओबीसी को भी आरक्षण है शैक्षणिक संस्थाओं में, एससी एसटी को भी आरक्षण है इसके सब क्लोजेज में। सेम यहां पर लोक नियोजन में ओबीसी को भी आरक्षण है और एससी एसटी को भी सब क्लोजेज में आरक्षण दिया गया है। ईडब्ल्यूएस को बाद में जोड़ा गया है, है ना, संविधान संशोधन के द्वारा। आई होप समझ में आया होगा क्वेश्चन, थोड़ा सा पेचीदा था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। संविधान के आर्टिकल 11 के तहत नागरिकता पर नियम बनाने की शक्ति किसे प्रदान की गई है? तो नागरिकता पर, नागरिकता सिटीजनशिप जो कि part 2 में है, इसका सबसे आ-, सबसे आखिरी आर्टिकल आर्टिकल 11 ही है, 5 से लेकर 11 तक। तो ये जो आर्टिकल 11 है ये नागरिकता पर नियम बनाने की शक्ति इंडियन पार्लियामेंट को देता है, मतलब भारतीय संसद को प्रदान करता है। आर्टिकल 11 के तहत नागरिकता पर नियम बनाने की शक्ति भारतीय संसद को दी गई है। वो नागरिकता पर नियम बना सकती है, नागरिकता कैसे छीनी जाएगी, कैसे दी जा सकती है, प्रावधान कम ज्यादा करना, ये सब इंडियन पार्लियामेंट के हाथ में है आर्टिकल 11 के तहत, है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता किस अनुच्छेद के तहत दिया गया मौलिक अधिकार है? तो प्राण और दैहिक स्वतंत्रता की अगर हम बात करते हैं भारतीय संविधान में, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक मौलिक अधिकार है, आर्टिकल 21 में दिया गया। भारतीय भौगोलिक क्षेत्र में किसी भी व्यक्ति को, है ना, उसके शरीर से, उसके किसी व्यक्ति के शरीर से उसके प्राणों को अलग नहीं किया जा सकता। लेकिन याद रखिएगा, विधि के तहत प्रक्रिया के अलावा, मतलब जो लॉ में प्रावधान है।
लॉ जैसी इजाजत दे रहा है, बस उसके अतिरिक्त किसी भी आधार पर किसी व्यक्ति के प्राण नहीं लिए जाएंगे, लेकिन अकॉर्डिंग टू लॉ लिए जा सकते हैं। मतलब अगर कोई आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त है, कोई ऐसी सजा प्राप्त है जिसमें फांसी की सजा ही है, तो उसको फांसी दी जा सकती है, तब उसको आर्टिकल 21 प्रोटेक्ट नहीं कर सकता कि प्राण और देह की स्वतंत्रता नहीं। विधि के तहत प्रक्रिया के अलावा उसके प्राण नहीं छीने जाएंगे, ये प्रावधान है आर्टिकल 21 में, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता, जीवन जीने की स्वतंत्रता। अब ये जो एक प्रोसीजर या एलिमेंट ऐड किया गया ना कि विधि के तहत प्रक्रिया के अलावा किसी भी तरीके से प्राण नहीं छीने जाएंगे, ये जापान के संविधान से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिया गया है। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के माध्यम से प्राणों से वंचित किया जा सकता है, है ना, उसके अलावा किसी भी तरीके से नहीं किया जा सकता। यह इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जापान के संविधान से लिया गया था आर्टिकल 21 में। तो इजीली आर्टिकल 21 याद रखना है। तो प्राण और देह की स्वतंत्रता की बात करता है, मतलब जीवन जीने की स्वतंत्रता की बात करता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संस्कृति व शिक्षा का अधिकार किन मुख्य अनुच्छेदों में उल्लेखित है, किन आर्टिकल्स में दिया गया है संस्कृति और शिक्षा का अधिकार? सबसे लास्ट क्वेश्चन है आज का हमारा। यह दिया गया है आर्टिकल 29 और 30 में, पांचवा मौलिक अधिकार है। आंसर सी हो जाएगा। थोड़ा सा इसकी डिटेल को जान लेते हैं कि एक्चुअल में है क्या। तो देखिए, संस्कृति और शिक्षा के अधिकार की बात करते हैं, right to culture and education की अगर हम बात करते हैं तो आर्टिकल 29 और 30 में इसे मेंशन किया गया है। अब एक एक आर्टिकल को समझते हैं कि क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं आर्टिकल 29 की। यह बात करता है अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण किया जाएगा, मतलब उनकी भाषा को प्रोटेक्ट किया जाएगा। अल्पसंख्यक कौन? माइनॉरिटी। जो देश में मेजोरिटी में ना हो वो माइनॉरिटी है, ठीक है ना। देश में मेजोरिटी में हिंदू है तो बाकी जितने भी बच रहे हैं फिर वो माइनॉरिटी में। तो वो जो माइनॉरिटीज है, जो अल्पसंख्यक है, उनके हितों का संरक्षण किया जाएगा, ये उनका मौलिक अधिकार। उनकी संस्कृति को प्रोटेक्ट किया जाएगा गवर्नमेंट के द्वारा, ये उनका मौलिक अधिकार है। उनकी भाषा को सहेजा जाएगा, ये उनका मौलिक अधिकार है। इसके सब क्लॉजेज में हमको ये प्रावधान देखने को मिलता है। हालांकि सब क्लॉजेस काफी कम पूछे जाते हैं, पर फिर भी जैसे आर्टिकल 29 का सब क्लॉज 1 है, भारत के नागरिकों को अपनी लिपि, भाषा और संस्कृति को बनाए रखने का अधिकार है, गवर्नमेंट प्रोटेक्ट करेगी। 29(2, यदि राज्य के द्वारा शिक्षा संस्थान बनाया जाता है तो उसके साथ या उनके साथ, किसके साथ? अल्पसंख्यकों के साथ, धर्म, मूल वंश, जाति, भाषा के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा अल्पसंख्यकों के साथ। मतलब कोई भी ऐसी शिक्षा संस्थान है जो या तो गवर्नमेंट ऑथराइज्ड या गवर्नमेंट से उसको अनुदान मिलता हो, फंड मिलता हो, तो ऐसी जगह पे किसी भी माइनॉरिटी से धर्म, मूलवंश, जाति, भाषा के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता। तो ये अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण आर्टिकल 29 में देखने को मिलता है। आर्टिकल 30 शिक्षा संस्थाओं की स्थापना करने और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक माइनॉरिटीज का अधिकार। तभी आपने देखा है मुस्लिम जो समाज है वो अपने मदरसे चला सकता है, जैन अपने जो भी उनके शिक्षा संस्थान होंगे वो चला सकते हैं। तो ये क्यों चला सकते हैं? क्योंकि आर्टिकल 30 के तहत ये उनका मौलिक अधिकार है। अल्पसंख्यक वर्गों को शिक्षा संस्थाओं की स्थापना करने और उसका प्रशासन करने का अधिकार उनका मौलिक अधिकार। तो आर्टिकल 29 और 30 पूछा गया था, संस्कृति और शिक्षा का अधिकार है। इजी थे सारे क्वेश्चन, आई होप समझ में आए होंगे। तीन पार्ट यहां पर हमने कवर किए, part 1, part 2 और part 3। part 1 में जैसा कि हमने शुरुआत में बात की थी, संघ राज्य क्षेत्र की बात की है। part 2 कहीं ना कहीं नागरिकता की बात करता है और part 3 की अगर हम बात करें तो वो मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट्स की बात करता है। इन तीन पार्ट से जो Important Articles पूछे जा सकते वो बहुत ही डिटेल में यहां पर मैंने आपको समझा दिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आर्टिकल्स को ही आगे बढ़ाएंगे और जितने भी 22 भाग हैं हमारे उनके Important Articles को सबसे पहले हम खत्म करेंगे, जहां जहां से क्वेश्चन आ सकते हैं। अपना ख्याल रखिए, नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी। जय हिंद, जय भारत।